भगवान श्री कृष्ण ने जो संदेश श्रीमद् भागवत गीता में दिया है, उसकी चर्चा सिर्फ हमारे भारत में ही नहीं है। गीता संपूर्ण विश्व में पढ़ा जाने वाला ग्रंथ है। भगवान श्री कृष्ण संपूर्ण मानव जाति के थे। मथुरा से निकलकर भगवान श्री कृष्ण का संदेश आज पूरे विश्व में पहुंच चुका है। गीता का संदेश सर्वकालीन और सर्व समाज और प्रत्येक व्यक्ति के लिए है। आप सोचते होंगे कि गीता आखिर विभिन्न देशों में रहने वाले विभिन्न भाषाओं को बोलने वालों ने कैसे पढ़ा होगा, जबकि गीता मूलतः संस्कृत भाषा में है। विश्व की सबसे प्राचीन भाषा सिर्फ भारत में ही बोली और समझी जाती है, लेकिन भगवत गीता का कई विदेशी भाषाओं में भी अनुवाद हुआ है और कई विद्वानों ने भी इस पर काफ़ी काम किया है। सर्वप्रथम श्रीमद् भगवत गीता का उर्दू अनुवाद मोहम्मद मेहरुल्लाह ने किया था। मेहरुल्लाह एक मुस्लिम कवि थे। उनका जन्म 1861 में बांग्लादेश में हुआ था। उन्हें धर्म ग्रंथों के तुलनात्मक अध्ययन और उस पर विचार रखने और लिखने के लिए जाना जाता था। 1907 में मेहरुल्लाह का निधन हो गया। कहा जाता है कि बाद में उन्होंने सनातन धर्म स्वीकार कर लिया था। इसी तरह से श्रीमद् भगवत गीता का सबसे पहले अरबी में अनुवाद करने वाला अल फतेह कमांडो एक फिलिस्तीनी नागरिक था। कहा जाता है कि भगवत गीता से प्रभावित अल फतेह ने बाद में जर्मनी में इस्कॉन ज्वाइन कर लिया था। वहीं अंग्रेजी में सबसे पहले भगवत गीता का अनुवाद करने वाले का नाम चार्ल्स विल्किंस था। हिब्रू में अनुवाद करने वाला व्यक्ति ली फना नाम का इजरायली था। कहा जाता है कि इसके बाद उन्होंने भारत आकर सनातन धर्म स्वीकार कर लिया था। रूस में भगवान श्री कृष्ण बेहद लोकप्रिय हैं और वहाँ के हजारों लोगों ने सनातन धर्म को स्वीकार किया है। हरे रामा हरे कृष्णा भजन वहाँ काफ़ी लोकप्रिय है। रूस के कई लोग भारत में रहकर कृष्ण भक्ति में लीन पाए जाते हैं। नोविको नाम के व्यक्ति ने सबसे पहले रूसी भाषा में श्रीमद् भगवत गीता का रूसी में अनुवाद किया था। बाद में नोविको भी कृष्ण भक्त बन चुके थे। अब तक विश्व के लगभग 300 विद्वानों ने श्रीमद् भगवत गीता का अनुवाद किया है, जिसमें अंग्रेजी, हिंदी, बंगाली, उर्दू, अरबी, जर्मन, रूसी, फ्रेंच, स्पेनिश सहित अन्य भाषाएं शामिल हैं। यही नहीं, इन भाषाओं में अलग-अलग विद्वानों ने एक से अधिक बार भगवत गीता का अनुवाद किया है। भारत में आने वाले विदेशी राष्ट्रपति या प्रधानमंत्री या उच्च पदस्थ राजनेता को राष्ट्रपति की ओर से उपहार स्वरूप श्रीमद् भगवत गीता की प्रति भेंट की जाती है, क्योंकि यही हमारे देश की सबसे बड़ी पूंजी है। यह श्रीमद् भगवत गीता की शक्ति है और उसमें लिखे भगवान श्री कृष्ण के सार्वभौमिक संदेश की सच्चाई है, जिसने श्रीमद् भगवत गीता को आज पूरे विश्व में प्रसिद्धि दिला दी है। भाषाओं का लोहा आज भी माना जाता है, जिसके माध्यम से जन-जन तक किसी भी संदेश को आसानी से पहुंचाया जा सकता है।